Hello divine friends, this is Kamini JK और आज हम देखते हैं साइंटिफिक रीज़न क्या है नवरात्रि सेलिब्रेट करने का और गरबा खेलने का। एस्ट्रोलॉजिकली we approach winter, हम लोग फॉल की सीज़न की तरफ जाते हैं। क्या होता है ना फॉल का मतलब, कहा जाता है कि गर्मियों में दिन लंबे होते हैं और रातें छोटी होती जाती है, यानी कि जो अर्थ का मूवमेंट है ना वो 40 डिग्रीज का हो जाता है और हमारी नॉर्थ की जो ज़मीन है वहाँ पे सनरेज ज़्यादा मिलती है। बट जैसे जैसे हमारी अर्थ की मूवमेंट होती रहती है ना, वो सन के आजू बाजू के जैसे कि विपरीत दिशा में हो जाती है, तो विंटर्स आती है और हमारा अर्थ ऑर्बिटली टिल्टेड है तो वो 40 डिग्रीज से होकर 23.6 डिग्रीज पे पहुँचता है, जहाँ पे उसे सनरेज कम मिलती है। तो सनरेज कम मिलती है तो विंटर्स चालू हो जाती है। तो ये जो मूवमेंट है गर्मी से सर्दी तक का, इसको फॉल बोलते हैं। सो, अगर आप देखोगे कि गर्मी से सर्दी तक का जो टाइम है उसे इक्विनॉक्स आता है, इक्विनॉक्स कहते हैं। इक्विनॉक्स का मतलब क्या होता है ना, आधा दिन आधी रात। जैसे जैसे हम सर्दियों की तरफ जाएंगे ना, हमारा इंटरनल क्लॉक जो है बॉडी का वो चेंज होता जाएगा। सो, नवरात्रि क्यों मनाते हैं, देवी माँ की पूजा क्यों करते हैं, ये सब सवाल आपके मन में ज़रूर होंगे। तो आइए जानते हैं देवी माँ का चक्र कौन सा है। तो सब कहेंगे मूलाधार। कलर कौन सा है तो आप कहेंगे रेड। क्यों रेड? क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बॉडी में हीट क्रिएट करता है ना वो कलर है रेड। सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट चक्रा भी हमारा रूट चक्रा है। अब हमें इंटरनल क्लॉक को एक्टिवेट करने के लिए देवी माँ को पूजना चाहिए, because वही कलर हमारी इम्यूनिटी और टेम्परेचर चेंज करता है। सबने सुना ही होगा कि कोई भी आदत को लगाने के लिए 21 दिन लगते हैं, तो सेम वे कोई भी हमारे इंटरनल क्लॉक को एक्टिवेट करने के लिए 9 डेज लगते हैं, इसीलिए नवली नवरात्रि कहा जाता है। 9 बीज मतलब 9 internal organs. So when your 9 organs change, आपके बॉडी के अंदर या इंटरनल मैकेनिज्म पूरा चेंज होता है और इसी यही साइंस है नवरात्रि के पीछे। लाइट्स क्यों लगाते हैं? आपने देखा है लाइट्स में 7 कलर्स होते हैं विबग्योर वाले, तो हमारे सारे चक्रास को एक्टिवेट करती है ये लाइट्स और इंटरनल क्लॉक को भी। गरबा क्यों खेलते हैं? आपने देखा होगा कि जब हम गरबा खेलते हैं तो बहुत ही अच्छे सा म्यूज़िक और उसकी जो ध्वनि है वो हमारे सारे चक्रास को उत्तेजित करती है। लेग्स के तलवों पे 114 चक्रास होते हैं और हमारे पाम्स में एक 144 चक्रास होते हैं। सो इसीलिए पैरों की ठुमक और हाथों में जो तालियां बजती है ना, वो बहुत ज़रूरी है हमारे चक्रास को एक्टिवेट करने के लिए।
इसीलिए आप देखोगे कि गरबा खेलते समय कोई थकता नहीं है और शादी में आप देखो दूल्हा दुल्हन एक तरफ, बाराती एक तरफ, सब बैठ जाते थक के, लेकिन नवरात्रि में कोई थकता नहीं है। अब हम जानते हैं कि शरद पूर्णिमा के बाद ठंडी की शुरुआत होती है, तो सन जो होता है ना पूर्णिमा के दिन, वो एग्जैक्टली 90 डिग्रीज पे होता है। सो 23.6 डिग्री से लेके 90 डिग्रीज का जो डिस्टेंस है वो बहुत कम होता है। इसके कारण जो लूनर एनर्जी होती है ना वो बहुत स्ट्रांग होती है, इसलिए तो पूर्णिमा पे गरबा खेलते हैं। And that is the night when your chakras are superficially activated and your internal mechanism can be at the best. Thank you everyone.